उत्तरदाई सरकार हमने लीबिया में देखा कि निर्णय के अंतिम शक्ति सैनिक संगठन के पास थी वह जनता द्वारा चुनी हुई नहीं थी वहां की जनता सैनिक संगठन के आदेशों का पालन करने के लिए बाध्य थी जबकि सैनिक संगठन किसी के प्रती उत्तरदाई नहीं था इसका चुनाव प्रतिनिधी गण करते हैं एक लोकतांत्रिक देश में जनता द्वारा चुने गए प्रतिनिधी और उनकी प्रतिनिधी सभा सर्वोच होती है जितनी भी चुनी हुई सरकारे कारे कर रही होती है वे विभिन तरीकों से जनता के प्रती उत्तरदाई होती है भारत की शार्षन व्यवस्था पर नजर डाली जाए तो पता चलता है कि केंद्र की सरकार वा विभिन राज्य सरकारे इस तरह से लोगों और उनके प्रतिनिधियों के प्रति उत्तरदाई होती हैं भारत में कारेपालिका के सभी लोग जैसे प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, मंत्री परिशदों के मंत्री वा उच्च अधिकारी, संसद और राज्य विधान मंडलो, व्यवस्थापिका के प्रति उत्तरदाई होते हैं इनका चुनाव प्रतिनिधी गण करते हैं निश्चित अवधी के बाद चुनाव सभी सरकारों का चुनाव एक निश्चित समय के लिए किया जाता है क्या आप बता सकते हैं कि भारत में इसकी अवधी कितने वर्ष के लिए होती है सरकार सत्ता में पुना तभी आ सकती है जब जनता उसे पुना चुने चुनाव का समय लोगो के लिए वह समय होता है जब वे लोकतंत्र में अपनी शक्ती का अनुभव करते हैं इस तरह निश्चित अवधी के बाद नियमित चुनाओ होने पर जनता का सरकार पर नियंत्रन बना रहता है। यदि जनता जन प्रतिनिधियों के कारे से संतुष्ट ना हो, तो चुनाओ के द्वारा सरकार को बदल सकती है। स्वतंत्र एवं निश्पक्ष चुनाओ स्वतंत्र और निस्पक्ष चुनाव करवाने के लिए या आवश्यक है कि ये चुनाव किसी स्वतंत्र संस्था द्वारा करवाये जाए तथा विभिन राजनेतिक दलों को इन में बिना किसी पूर्वशर्थ के भाग लेने की अनुमति दी जाए भारत में चुनाव करवाने के लिए चुनाव आयोग नाम की संस्था कारिक करती है हमारे सम्विधान में चुनाव आयोग को स्वतंत्र रूप से काम करने के लिए कई विशेश अधिकार दिये गए है निस्पक्ष चुनाव के साथ साथ लोगतंत्र के लिए बहुद अलिये प्रतिसपर्धा की भी आवशक्ता है इसी से लोगों को विकल्प मिलते हैं जिन में से वे चुनाव कर सकते हैं सारुभॉमिक व्यस्क मताधिकार यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज हम कहते हैं कि लोगतंत्र जन्ता का शासन है अर्थात हमारे देश में सभी वेस्क वेक्ति चाहे महिला हो या पुरुष अमीर हो या गरीब किसी भी धर्म के अन्वियाई हो चाहे वे कोई भी भाशा बोलते हो उन्हीं चुनाव में मतदान का अधिकार है या सामाजिक समानता है प्रतेक वेक्ति को वोट का समान महत्व है इसमें गरीब हो या अमीर सिक्षित या असिक्षित लोगतंत्र में प्रतेक वेक्ति के वोट की समान कीमत है प्रारंब में कुछ देशों में मतदान का अधिकार मात्र उन लोगों को ही प्राप्त था जिनके पास संपत्ति थी यकर यानिकी टेक्स देते थे धीरे धीरे संघर्ष के बाद कई देशों में मताधिकार सभी को दिया जाने लगा भारत में सम्विधान लागू होने के समय से ही सभी को सारोभौमिक व्यस्क मताधिकार प्राप्त है जिसका अर्थ है कि 18 वर्ष से जिसका अर्थ है कि 18 वर्ष या उससे उपर की आयू के सभी लोग मतदान कर सकते हैं लोगतंत्र में जन भागीदारी लोगतंत्र में शाषन के संचालन में जनता की भागीदारी होती है कानून बनाने और उनको लागू करने में भी नागरिकों की सक्रिय भागीदारी होती है सरकार को जनता से ही समस्याओं एवं आवशक्ताओं की जानकारी मिल सकती है योजनाओं के क्रियान्वेन में निरिक्षन, परिक्षन, सुझाओ, शिकायत करनी चाहिए लोगतंत्र की मजबूती के लिए नीती निर्मान से पूर्व जनता में विभिन माध्यमों से व्यापक चर्चा होती है लोग किसी भी कानून या नीती के विशे में अकबारों में लेग लिख कर टेलिविजन एवं इंटरनेट पर होने वाली बहस में भाग लेकर ग्यापंदेकर, सेमिनारों, कारिशालाओं, समेलनों वा अन्य कई माध्यमों से अपने विचार रखते हैं ऐसे चर्चाओं को संचालित करने के लिए समितियां और समू बनाये जाते हैं जनता की उदासींता लोगतंत्र की सबसे बड़ी शत्रू है